Welcome back to Zor Ka Jor. नाज़रीन, मीरब ज़ीशान की तरफ से आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। नाज़रीन, रिजल्ट्स जो हैं वो अभी सामने नहीं आए हैं, लेकिन फिर भी लग यही रहा है कि शायद क्वेटा ग्लेडिएटर्स मैच नहीं जीत पाएंगे। मुल्तान सुल्तान अपनी फतह का सिलसिला जारी रखेंगे, उसी तसलसल के साथ आज भी जीत जाएंगे, क्योंकि बहुत ही थोड़ी सी बॉल्स रह गई हैं और स्कोर जो है वो अभी बाकी है। सात विकेट्स हो चुकी हैं। नाफे की बात की जाए या रॉयली रोसो की बात की जाए तो वो चीज़ देखने को नहीं मिली है जो उम्मीद की जा रही थी। इसके बाद नाज़रीन अब लाहौर कलंदर्स का मैच होगा पेशावर ज़ल्मी के साथ। देखना यह है कि शाहीन का झंडा ऊपर होता है या बाबर का होता है। इस हवाले से नाज़रीन बात करते हैं, आपकी मुलाकात करवाते हैं आपके फेवरेट psl की शान, आप सबकी जान हाफिज़ इमरान। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम मीरा, बहुत शुक्रिया आपका।
नाज़रीन दूसरी जानिब आपकी मुलाकात करवाएंगे, स्टैट्स को ज़ाहिर करेंगे, स्टैट्स को सामने लेकर आएंगे आपके फेवरेट उमर ज़ाहिर। अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम अस्सलाम, thank you so much.
उम्मीद है ये एक घंटे में ज़्यादा आपकी सेहत को फ़र्क नहीं पड़ा होगा, आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे।
जो लोग क्रिकेट से प्यार करते हैं ना वो भी फिट रहना चाहते हैं और फिट रहते ही हैं वो।
दिल
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ये तो हकीकत है। स्पोर्ट्स का ताल्लुक जो है वो सबसे पहले फिटनेस से है। हाफिज़ साहब, अभी मैच में बहुत ही अहम खबर है कि कैच के बाद वसीम की बॉल से सरफराज ज़ख्मी हो गए हैं, बॉल सर पर लग गई।
देखिए, एक बड़ा धचका है, देख अल्लाह करे कि वो बिल्कुल ठीक हों और उनको स्कैन के लिए लेकर जाया गया है।
हम्म
पाकिस्तान के साबिक कप्तान, चैंपियंस ट्रॉफी जीते हुए, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप जीता हुआ, क्वेटा की बड़ी क्वेटा के लिए उनकी बड़ी खदमात है, ग्लैडिएटर्स के लिए psl के भी चैम्पियन रहे हैं।
हम्म
और अभी हमने आ, कल ज़ख्मी हुए थे हारिस रऊफ़ और आज सरफराज अहमद का ज़ख्मी होना ये पाकिस्तान क्रिकेट के लिए आ, कुछ इतना अच्छा नहीं है। उन्होंने कंकशन पे आए एक बैट्समैन और आज के मैच में भी क्वेटा को उसका नुकसान हुआ। सरफराज होते तो ऑल टुगेदर डिफरेंट गेम हो, हो सकता था बिल्कुल। जिस तरीके से वो मैच को अप्रोच करते हैं, स्कोर बोर्ड को रोटेट करते हैं, तो आज के चेज़ में सरफराज की ज़रूरत थी। लेकिन मजमूई तौर पर अगर आप देखते हैं, अल्लाह करे कि वो सेहतयाब हों, उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का सामना ना हो।
हम्म बिल्कुल
और सर पर गेंद लगना एक बहुत ही ख़तरनाक चीज़ होती है, बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है।
अलामत है, बिल्कुल
अल्लाह ताला उनको अपने ज़मान में रखे और किसी भी सीरियस इंजरी से वो बचें सरफराज अहमद।
आमीन।
और हमें पाकिस्तान को उनकी ज़रूरत है और उसके साथ साथ पाकिस्तान क्रिकेट को उनकी ज़रूरत है, psl को उनकी ज़रूरत है। एक बहुत अच्छे और मिलनसार खुश अखलाक इंसान हैं।
बिल्कुल।
हमारी उनके लिए दुआएं हैं कि वो किसी भी किस्म की मुश्किल सूरत हाल से वो महफूज रहें। आने वाले चंद घंटों में यकीनी तौर पर जब उनका मुकम्मल तौर पर तिब्बी मुआयना हो जाएगा तो उनकी हवाले से जो डॉक्टर्स की रिपोर्ट होगी वो भी सामने आ जाएगी, स्कैन की रिपोर्ट भी सामने आ जाएगी।
हम्म
उससे पहले उनकी जो सेहत है उसके बारे में लोगों को पता चल जाएगा।
हम्म
लेकिन ये एक अफसोसनाक चीज़ ज़रूर है कि दो टॉप क्रिकेटर्स पाकिस्तान के देखें वो तो आउट हो गए हैं psl से हारिस रऊफ, और अब सरफराज अहमद भी चूँकि उनके सर पर गेंद लगा है, ये बहुत ही ख़तरनाक चीज़ होती है कि अगर आपके सर पर बॉल लगे।
हम्म हाँ, कई मसाइल हो सकते हैं।
आ, याद होगा ऑस्ट्रेलिया के एक बैट्समैन थे फ्लिप ह्यूज़ जो है वो आ, उनको सर पर बॉल लगा था तो उनकी जान चली गई थी।
फिल ह्यूज,
और उसकी आ, अगर इस तनाजुर में देखते हैं तो ये बड़ी तकलीफ़ चीज़ है गेंद लगना सर पर।
हम्म
फिर बाज़ औक़ात करियर भी लोगों के उससे ख़राब हो जाते हैं। गो के सरफराज अहमद अपने उस साइड पर नहीं है, वो सीनियर क्रिकेटर हैं, लेकिन जवानी में या करियर के उरूज पर बहुत सारे खिलाड़ियों के लिए ऐसा हुआ है कि अगर उनको एक मरतबा, ये तो चूँकि फील्डिंग करते हुए हैं, बाउंसर अगर लगे हैं बॉल बल्लेबाजों को तो उनका आने वाला करियर वो नहीं रहा, उसके बाद उनके खेल में बदलाव आया, तब्दीली आ जाती है। तो सरफराज के लिए नेक तमन्नाएँ हैं कि अल्लाह ताला उनको मुकम्मल सेहतयाब रखे और उनको किसी बड़ी तकलीफ़ का और आ, किसी बड़ी मुश्किल का सामना ना करना पड़े।
हम्म आमीन। मुश्किल का सामना ना करना पड़े। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। नाज़रीन, दिल तो बहुत कर रहा है कि मैच के ऊपर बात करूं, उमर से कुछ सवालात करूं, लेकिन अभी आ, कुछ ऐसी अपडेट्स हैं जो मैं जिक्र करना चाह रही हूँ हाफिज़ साहब से कि हाफिज़ साहब, बाबर के हवाले से कुछ स्टेडियम में काफ़ी शोर हुआ, कुछ गुफ्तगू ऐसी नामुनासिब हुई है जिससे बा, बाबर का काफ़ी गुस्सा आया, वीडियो वायरल है, क्या कहेंगे इस हवाले से?
देखिए, बड़ी अफसोसनाक चीज़ है आ, पाकिस्तान में नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल अपने टॉप क्रिकेटर्स के लिए। बाबर का शुमार दुनिया के अजीम खिलाड़ियों में होता है।
हम्म हम्म
इस वक्त वो पाकिस्तान की बैटिंग को और बुनियादी तौर पर अगर आप देखें ना कि पाकिस्तान में इस वक्त अगर क्रिकेट के ब्रांड के एतबार से, अपनी कारकर्दगी के एतबार से वो सबसे बड़े खिलाड़ी हैं पाकिस्तान के, और लोग मतलब तज़हीक करके ना लोगों की खुश होते हैं और नामुनासिब अल्फाज में एक हमारा वतीरा है, हमारे ना मतलब एक मिजाज का हिस्सा बन गया हुआ है कि हमने लोगों की तज़हीक करनी है, तजलील करनी है, नामुनासिब अल्फाज में पुकारना है, लोगों को बुरा भला कहना है।
हम्म हम्म
तो ये मिन हैसुल कौम हमारा एक ऐसा अलमिया है मुआशरती कि हम अपने खिलाड़ियों को या जो अपने सितारे हैं उनको मतलब उनको डिसग्रेस करके ना खुशी महसूस करते हैं।
हम्म
देखिए, बाबर बुरा खेलें आप उनकी कारकर्दगी पर तनकीद करें, बाबर के फ़ैसले गलत हों आप उनके फ़ैसलों पर तनकीद करें, ठीक है। बाबर क्रिकेट अच्छी ना खेलें, ठीक है, आप क्रिकेट की उन पर तनकीद करें, लेकिन उसमें भी आपको जो जो तज़हीक है या जो तजलील है उसका पहलू नहीं होना चाहिए।
तजलील नहीं करनी चाहिए।
आपके पास इतने अल्फाज ज़रूर होने चाहिए कि आप किसी भी खिलाड़ी की कारकर्दगी पर आपके पास इतना इल्म ज़रूर होना चाहिए कि आप उसके खेल के हवाले से बातचीत कर पाएँ।
हम्म हम्म बिल्कुल
देखें, ये जिस अल्फाज जिस तरीके से हम अपने खिलाड़ियों के साथ सलूक करते हैं, बिलखुसूस शायकीन जो हैं उनको तो क्या देखने के लिए गए हैं वहाँ पे, मुझे एक बात बताएं, किसको देखने के लिए जाते हैं?
बिल्कुल सही।
इन्हीं को देखने के लिए जाते हैं ना, शाहीन को देखने के लिए जाते हैं, हारिस को देखने के लिए जाते हैं, साइम को, मोहम्मद हारिस को, बाबर आज़म को, ठीक है जी, शान मसूद को, ख्वाजा नाफे को, आज़म खान को, शादाब खान को, मोहम्मद नवाज़ को, ठीक है जी, इफ्तिखार अहमद को, खुशदिल शाह को, आसिफ अली को, ठीक है, एलेक्स हेल्स को।
हम्म बिल्कुल सही।
ये जो पाकिस्तान से पाकिस्तान से बाहर से लोग आए हुए हैं, इसका मतलब ये कल कलां को आप उनको भी इस तरह से करेंगे तो ये बड़ा अफसोसनाक, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है।
हम्म हम्म
ये कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं है। ये मिन हैसुल कौम आपका क्या पैगाम दुनिया में जाएगा ना, जब आपकी कोई भी एक चीज़ हो।
बिल्कुल सही।
फिर ये एक बड़ा स्यापा है पाकिस्तान में, बड़ी मुसीबत है। ये मोबाइल है, वो कोई बंदा पानी पिए, एल मोबाइल बना लो जी, ठीक है। कोई बंदा मतलब है कि अपने आ, किसी से बात कर रहा है, ठीक है, कोई ज़ाती बात कर रहा है, वो फौरी तौर पे मोबाइल आए, ए, ए दी वीडियो बना लो।
फौरी वीडियो बना के लगा
ये इतनी अफसोसनाक चीज़ है कि मतलब आ, आप लोगों को बुरा भला कहकर खुशी महसूस करते हैं।
कि आपको किसी की तकलीफ में तकलीफ नहीं पहुंच रही। हाँ।
और पाकिस्तान के टॉप क्रिकेटर्स, ये पाकिस्तान का बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की पहचान है।
हम्म।
तनकीद यहाँ पर भी होती है, बहुत सख्त होती है, लेकिन कम अज़ कम पाकिस्तान के क्रिकेटर्स का आप ना इस तरीके से मजाक ना बनाएं।
हम्म। बिल्कुल सही।
आपको कोई हक हासिल नहीं है। और फिर ऐसे लोगों को ना फिर उनके ऊपर पाबंदी होनी चाहिए, ऐसे लोगों के स्टेडियम जाने पर पाबंदी होनी चाहिए जो तज़हीक करें अपने क्रिकेटर्स की, जो उनको नामुनासिब अल्फाज में देखें।
हाँ बिल्कुल,
आप वहाँ पर तफरी के लिए जाते हैं, आप तजलील के जाने के किसी को इजाज़त नहीं होनी चाहिए। और मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जिस तरीके से पाकिस्तान पाकिस्तान क्रिकेट में जिस तरीके से मोबाइल का मिस यूज़ होता है ना स्टेडियम के अंदर, ये ये आपको आने वाले दिनों में देख लीजिएगा, या तो लोग ठीक होंगे या फिर इनके मोबाइल के ऊपर पाबंदी हो जाएगी।
ये बहन हो जाएगा।
देखें, जब पाकिस्तान में क्रिकेट वापस आई थी ना, तो कोई भी इजाफी चीज़ आपको जो आपके चेक पोस्ट होती थी ना, जहाँ पर आपकी तलाशी ली जाती थी, आपको इजाज़त नहीं होती थी अंदर लेकर जाने की, ठीक है।
सही बात है, बिल्कुल।
और आज भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको दुनिया में इजाज़त होगी, पाकिस्तान में नहीं है, क्योंकि लोग गलत इस्तेमाल करते हैं। और जिस तरीके से ये मोबाइल का इस्तेमाल पाकिस्तान क्रिकेट स्टेडियम्स के अंदर होता है ना, ये हो सकता है अगर लोगों ने यही ये एक आध दो चार लोग करेंगे, पाँच सात लोग करेगा, लो, लोग करेंगे, एक टोला करेगा, एक ग्रोह करेगा, उसका नुकसान जो है वो हज़ारों लोग बर्दाश्त करेंगे जो स्टेडियम देख मैचेस देखने के लिए जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
देखें, जब ये एक बुनियादी ज़रूरत है आज के दौर में, लोग अपने घर वालों से राब्ते में रहते हैं, सौ किस्म के आपके जो राब्ते हैं वो आपके मोबाइल फ़ोन के ज़रिए होते हैं।
हम्म।
आप ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि चार पाँच घंटे आप इसको विदाउट फ़ोन रहें।
विदाउट फोन आप रहें, बिल्कुल ऐसे ही है,
तो फिर जब आपके ऊपर ये पाबंदी लगेगी, अगर आप इसी किस्म की हरकतें करेंगे तो वो हज़ारों लोग उसके मुतासर होंगे, पाकिस्तान की क्रिकेट उससे मुतासर होगी, लोग उससे मुतासर होंगे।
बिल्कुल सही।
तो लोगों को ये सोचना चाहिए। यही हरकतें चंद दिन पहले शोएब मलिक की अहलिया के लिए, सना जावेद साहबा के लिए लोगों ने नामुनासिब अल्फाज में वहाँ पे आवाज़ें लगाईं।
सना जावेद,
और इसी तरीके से बाबर के साथ करें, बाबर पाकिस्तान के इस वक्त सबसे बड़े खिलाड़ी हैं, दुनिया के अजीम खिलाड़ियों में इनको शुमार होता है।
बिल्कुल
और ये जिन लोगों ने जिस तरीके से उनको बुलाया, इनको कुछ शर्म करनी चाहिए। मतलब ये नहायत सख्त अल्फाज हैं, लेकिन इससे कम जो हैं वो कहे नहीं जा सकते कि पाकिस्तान के साबिक कप्तान हैं, पाकिस्तान की क्रिकेट को उन्होंने अपनी कारकर्दगी से दुनिया में लोग उनका नाम, पाकिस्तान का नाम उन्होंने बुलंद किया है।
दुनिया मोहब्बत करती है, बिल्कुल।
ठीक है ना जी, कारकर्दगी को एक तरफ रखते हैं ना, ये ये वाला वक्त उनकी कारकर्दगी पर बात करने का ही नहीं।
और अब अभी तो वही वही तो कर रहे हैं स्कोर पूरी टीम में से।
तो आप आप उनको इस तरीके से, बड़ी अफसोसनाक चीज़ है। इसके ऊपर ना इन इन लोगों के ऊपर, ऐसे लोगों के ऊपर ना कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए।
हाँ, कोई होना चाहिए।
और देखें जहाँ से ये वीडियो चली है, आप अगर उसको पकड़ने जाएंगे आप पहुंच जाएंगे लोगों तक, ठीक है।
पहुंच जाएंगे, बिल्कुल।
इनके ख़िलाफ़ ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए, इनके ख़िलाफ़ ज़रूर होनी चाहिए।
हम्म, बिल्कुल सही,
इनको तो कम अज़ कम पाँच साल तक किसी स्टेडियम की टिकट इनको इजाज़त नहीं होनी चाहिए, इनको कम अज़ कम ये होना चाहिए।
बिल्कुल सही बात है। और इस तरह से इस तरह से तो खिलाड़ी भी पसंद नहीं करेंगे पाकिस्तान में खेलें।
देखें ये ये आज़ादी इजहार राय नहीं है, मतलब आप ये ये नहीं कह सकते कि ये बुनियादी आपके बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी है, ये राइट टू इन्फॉर्मेशन भी नहीं है।
हाँ, ये बदतमीज़ी है। हम्म, बेहुरमती है। हाँ,
ये बुनियादी तौर पर कोई भी आज़ादी आपको किसी की तज़हीक की, तज़लील की या बदतमीज़ी की, बद अखलाकी की इजाज़त नहीं देती।
बिल्कुल दुरुस्त।
वो बाबर हैं, वो शाहीन हैं, वो हारिस हैं, वो नवाज़ हैं, वो शाहनवाज दानी हैं, वो मोहम्मद रिजवान हैं, इन लोगों को देखने के लिए स्टेडियम में जाते हैं ना। तो अगर आपने उन्हीं लोगों के ऊपर आवाज़ें लगानी है, उनकी तज़हीक करनी है, तो आपको जाने की ज़रूरत ही नहीं है, घर बैठे, घर बैठे ना, घर बैठे।
हत्ता कि कोई international प्लेयर भी है। बिल्कुल।
मतलब कल कलां को आप जैसन रॉय को भी कहेंगे, आप एलेक्स हेल्स को भी कहेंगे, आप टाइमल मिल्स को भी कहेंगे, ठीक है, आप और दीगर जो गैर मुल्की खिलाड़ी यहाँ पर आए हुए हैं उनको भी कहेंगे, अभी मार्टिन गुप्टिल आ गए हैं उनको भी कह देंगे।
हम्म हम्म।
तो ये एक नामुनासिब रवैया है, इसके ऊपर ना ज़रूरी तौर पर ज़रूर कोई ना कोई ऐसी हिकमत अमली ज़रूर तरतीब देनी चाहिए कि जो लोग इस तरह के नारे लगाएँ, इस तरह की आवाज़ें लगाएँ, उनके ख़िलाफ़ ज़रूर एक्शन होना चाहिए।
हाफिज़ साहब, स्टेडियम में पास कोई ना कोई मौजूद होना चाहिए जो इस चीज़ की केयर भी करे।
वो देखें केयर मतलब हर पच्चीस हज़ार लोगों के ऊपर पच्चीस हज़ार पुलिस वाले तो नहीं खड़े किए जा सकते।
ये भी सही है।
पच्चीस हज़ार अगर लोग आपके स्टेडियम में मौजूद हैं, अट्ठारह हज़ार लोग अगर आपके स्टेडियम में मौजूद हैं, बाईस हज़ार अगर आपके लोग स्टेडियम में मौजूद हैं, दस हज़ार अगर आपके स्टेडियम में लोग मौजूद हैं, तो उनके ऊपर दस हज़ार सिक्योरिटी वाले तो नहीं लगाए जा सकते ना।
हम्म,
ये जहां से चीज़ इनिशिएट होती है ना, उसको आप पकड़ें, उसके ऊपर कार्रवाई कर दें, बस ठीक है, उनको दोबारा टिकट ना दें, उनको टिकट ना दें, ठीक है जी, और उनका उनकी स्टेडियम में दाखिले के ऊपर आप लगा दें फिर पाबंदी, फिर यही हो सकता है आपके साथ, कम अज़ कम यही हो सकता है।
एक्शन लें। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही,
मतलब ये कोई बात नहीं है कि आप जो हैं अपने ही क्रिकेटर्स को आप उनके उनके लिए इस तरीके से वहाँ पर जाकर आवाज़ें लगाएं, मतलब ये अफसोसनाक सूरत हाल है, काबिल मजम्मत भी है, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ज़रूर इसके ऊपर कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए।
बिल्कुल सही।
ऐसे लोगों के खिलाफ तो ज़रूर करना चाहिए जो ख़वातीन के साथ या जो वहाँ पर मर्द हजरात भी हैं, जो किसी की ज़ात के ऊपर ज़ाती तौर पर हमला करता है, नामुनासिब जुमले जो हैं वो कसता है, इस तरह के नारे लगाता है, इवन जो सियासी नारे भी लगाते हैं ना, इनका भी दाखिला बंद कर देना चाहिए।
हम्म, कसता है।
मतलब ये स्टेडियम है, ये कोई जलसा गाह नहीं है, उसको एक स्टेडियम ही रहने दें, उसको एक स्टेडियम रहने दें, उसको एक स्टेडियम ही रहने दें।
बिल्कुल सही बात है। हाँ। हम्म, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है,
मतलब कोई जाता है, कोई एक सियासी जमात से है, कोई दूसरे सियासी जमात से है, वो अपने सियासी जो कायदीन है उनके नारे लगाने दें। ओ यार कोई जलसे कम कम है, मतलब ये हॉकी स्टेडियम में लोग जलसा कर देते हैं, वहाँ पे नारे लगाएं, किसी और कॉर्नर मीटिंग में जाके लगाएं अगर आपको इतना शौक है।
बिल्कुल सही बात है। खेल को तो पाक रखें इन चीज़ों से, इन सियासत से, इन इस गंदगी से खेल को तो पाक रखें। बिल्कुल सही बात।